नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। मेरा नाम है Anirudh और इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। We are going to talk about wetlands in news, यानी कि पिछले एक साल में जितनी भी wetlands हैं जो कि चर्चा में रही हैं, जो कि हमारे UPSC प्रीलिम्स 2021 के लिए इंपॉर्टेंट हैं या फिर महत्वपूर्ण है। पिछला एक जो साल है स्पेसिफिकली wetlands के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैं मानता हूं, because कई सारी बार कई बार ऐसा हुआ था कि कई सारी नई wetlands हैं जिनको कि हमने रामसर की लिस्ट में ऐड करवाया था। इनफैक्ट जस्ट रिसेंट सी बात है, दिसंबर 2020 के आसपास की बात है, एक और नई वेटलैंड को इंक्लूड करवाया गया था। इसीलिए wetlands के बारे में चर्चा करनी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मोर इंपॉर्टेंटली अगर आप देखें, केवल ये वाली बात ही नहीं, इसके अलावा अगर आप देखें UPSC का जो प्रीलिम्स का एग्जामिनेशन होता है हर साल, it is almost given fact है ये कि हर साल इसको लेकर कोई ना कोई सवाल डेफिनेटली पूछा ही जाता है। इसीलिए हम इसके बारे में यहाँ पे बातचीत करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। लेक्चर की पीडीएफ को यदि आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पे और Unacademy की ऐप पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इस पर्टिकुलर हैंडल के माध्यम से। यदि आप लोग मुझसे साइंस एंड टेक पढ़ना चाहते हैं तो दोस्तों साइंस एंड टेक का प्लस कोर्स शुरू हो चुका है और ये 21 अप्रैल को ही शुरू कर दिया गया था। इसमें यदि आपको हिस्सा लेना है, आपको केवल मेरा कोड यूज करना है ANIUPSC और आप सीधा सीधा 10% का डिस्काउंट अवेल कर सकते हैं। इतना ही नहीं, यहां पर आपको मेरे अलावा Unacademy के सभी टॉप एजुकेटर्स के साथ पढ़ने का मौका भी मिलेगा। आपको केवल एक Subscription परचेज करनी है and you can get access to the entire application. पूरी के पूरे कोर्सेज आपके लिए अवेलेबल करवा दिए जाएंगे। इसमें देखिए आप लोगों के लिए कुल मिला के दो तरह के कोर्सेज अवेलेबल करवाए गए हैं। पहला है प्लस कोर्स, दूसरा है आइकॉनिक कोर्स। प्लस कोर्स में आपको केवल क्लासेस मिलेंगी और आइकॉनिक कोर्स में आपको क्लासेस के साथ साथ एक पर्सनल मेंटर भी प्रोवाइड करवाया जाएगा जो कि आपकी तैयारी में आपके साथ रहेगा। मोर इंपॉर्टेंटली आपकी मेंस की क्वेश्चन आंसर राइटिंग प्रैक्टिस को भी आपके साथ करवाता रहेगा। इसमें यदि आप लोग आइकॉनिक के लिए जाते हैं तो दोस्तों मेरा कोड यूज करके आप सीधा सीधा 10% का डिस्काउंट ले सकते हैं। 74,500 वाला कोर्स आपको 67,050 रुपीस का पड़ जाएगा और यहां पर 49,500 वाला कोर्स आपको 44,550 रुपीस का पड़ सकता है। Same goes for the optional also. अगर आप लोग मेरा कोड यूज करते हैं सीधा सीधा आपको 10% डिस्काउंट अवेलेबल करवा दिया जाएगा। इसमें एक फोर इन वन ऑफर फिलहाल चल रहा है जिसमें कि अगर आप लोग Subscription को परचेस करते हैं तो आपको 12 महीने की जगह सीधा 16 महीने का ऑफर मिलता है और साथ में आपको प्रिंटेड नोट्स भी प्रोवाइड करवाए जाएंगे जो कि जिनकी वैल्यू लगभग दस हजार रुपए की है। एंड ऑब्वियसली 10% डिस्काउंट तो आपको मिल ही सकता है। उसके लिए आपको केवल ये वाला कोड यूज करना है ANIUPSC, राइट।
तो स्टार्ट कर लेते हैं, जान लेते हैं wetlands के बारे में, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सबसे पहले इसकी परिभाषा क्या है। Wetlands, देखिए हिंदी में wetlands को अलग-अलग नामों से जाना जाता है। हिंदी में wetlands को कई सारी किताबें हैं जो कि केवल और केवल झीलों के नाम से जानती हैं, लेकिन एक और इसका टेक्निकल वर्ड है और वो क्या है, दैट इज आर्द्र भूमि। और आर्द्र भूमि कहने के पीछे इसका कारण बड़ा सिंपल है। Wetlands आपको अक्सर ऐसे एरियाज में देखने को मिलते हैं जहां पर एक तरफ बेसिकली आपकी लैंड हो और दूसरी तरफ आपका कोई बड़ा पानी का एरिया हो, तो दोनों के बीच का जो एरिया है उसको भी कई बार wetlands कहा जाता है और इसीलिए आर्द्र भूमि का जो वर्ड है वो भी इसको लेकर कई बार यूज किया गया है। खैर, हम जो यहाँ पे परिभाषा आपके सामने रखने वाले हैं, ये परिभाषा बेसिकली रामसर कन्वेंशन के द्वारा दी गई थी। तो रामसर कन्वेंशन एक तरह का एक सम्मेलन था जिसके थ्रू इस कन्वेंशन को साइन किया गया था और ये wetlands को गवर्न करने वाली एक लौती कन्वेंशन है जो कि आपको देखने को मिलती है। As per this convention, wetlands are areas of marsh, fen, peatland और वाटर जहां पर नेचुरल या आर्टिफिशियल, परमानेंट और temporary water that is static और फ्लोइंग, फ्रेश, ब्रैकिश और salt, including areas of marine water of which at low tide does not exceed 6 metres. तो पानी जो है अलग-अलग तरीकों से हो सकता है, ठीक है। पानी हो सकता है वहां पे नेचुरल हो, हो सकता है वहां पे आर्टिफिशियल हो, हो सकता है वो वहां पे परमानेंट हो यानी कि स्थायी हो, हो सकता है टेम्पररी हो यानी कि बारिश के टाइम पे आता हो अदरवाइज ना आता हो, हो सकता है वो पानी जो है ठहरा हुआ हो, हो सकता है पानी जो है बहने वाली फॉर्म में हो, हो सकता है पानी फ्रेश हो, हो सकता है पानी ब्रैकिश हो या फिर सॉल्ट वाटर हो। लेकिन उसकी जो डेप्थ है वो फिक्स करी गई है कि लो टाइड के टाइम पे उसकी जो डेप्थ है वो 6 मीटर से ज्यादा एक्सीड नहीं करेगी। ये परिभाषा है wetlands की जो कि मानी गई है, राइट। इसी के बेस पर हम कुछ इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को समझ लेते हैं। ये सवाल आपके सामने है, आपका जवाब, आपको इसका जवाब देना है। With reference to Ramsar wetlands in India, consider the following statements. सबसे पहले आपसे सवाल पूछा गया है रेणुका वेटलैंड के बारे में। तो आप सभी को मालूम होना चाहिए रेणुका वेटलैंड जो है हिमाचल प्रदेश में लोकेटेड है। UPSC ऑलरेडी इसको लेकर सवाल पूछ चुकी है। Renuka wetland is the smallest wetland in India, ये बिल्कुल सही है। भारत में जो सबसे छोटी वेटलैंड है एरिया के हिसाब से वो बेसिकली आपकी रेणुका वेटलैंड मानी जाती है। Uttar Pradesh has the largest number of Ramsar sites in India, ये वाला स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। हेंस आपके दोनों स्टेटमेंट्स बिल्कुल सही हैं। Option number C, that is both 1 and 2 will be the correct answer. जान लेते हैं कुछ और फैक्ट्स इस पर्टिकुलर चीज के बारे में। देखिए, भारत में आज की डेट में 42 रामसर साइट्स हैं। जब मैं कह रहा हूं आज की डेट में, तो बेसिकली मैं ये कह रहा हूं कि अप्रैल 2021 तक आपकी 42 रामसर साइट्स हैं। हो सकता है आगे जाके ये नंबर जो है थोड़ा चेंज हो जाए। कुल मिला के जो सरफेस एरिया है इन रामसर साइट्स ने जो घेरा हुआ है, दिस इज इतना सारा हेक्टेयर्स। तो कुल मिला के आपके पास 1,081,438 हेक्टेयर्स है जो कि आपको देखने को मिल जाता है। ये वाला area again as of December 2020 का एरिया आपको बताया गया है।
अगर बात करें भारत की जो लार्जेस्ट रामसर साइट है तो ये बहुत ही फेमस चिलिका लेक है जो कि ओडिशा में लोकेटेड है। इनफैक्ट केवल रामसर साइट ही नहीं, बहुत ही फेमस टूरिस्ट स्पॉट भी इसको माना जाता है। इस अकेली रामसर साइट का जो एरिया है ये लगभग सवा लाख हेक्टेयर्स के आसपास का है। चिलिका लेक ओडिशा में और केवलादियो नेशनल पार्क राजस्थान में, these were actually recognised as the first Ramsar sites of India. तो जब रामसर कन्वेंशन को साइन किया गया था, इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य मैं आपको वीडियो के अंत में बता दूंगा। तो जब भी इसको साइन किया गया था उसके कुछ ही समय के बाद जो सबसे पहली दो साइट्स थी भारत में रिकॉग्नाइज करने वाली, वो चिलिका लेक थी और केवलादियो नेशनल पार्क थी। आपको अगेन बताना चाहूंगा, इसको लेकर भी और इसको लेकर भी, दोनों को ही लेकर UPSC सवाल पूछ चुकी है। उत्तर प्रदेश आज की डेट में भारत में सबसे अधिक रामसर साइट्स रखता है, जिसमें कि कुल मिला के आठ इंडियन wetlands हैं जो कि आपको देखने को मिल जाती हैं। रेणुका वेटलैंड के बारे में आपको बता चुका हूं, सबसे छोटी वेटलैंड है, इसका एरिया मात्र बीस हेक्टेयर का है और ये पाई जाती है हिमाचल प्रदेश के उत्तरी राज्य में। अब बात कर लेते हैं किस तरीके से wetlands जो हैं वो बढ़ाई गई। देखिए आपके सामने है दो हज़ार बीस के पहले, दो हज़ार बीस को शुरू होने के पहले यानी कि दिसंबर दो हज़ार उन्नीस तक भारत के अंदर रामसर कन्वेंशन के तहत सत्ताईस wetlands को रिकॉग्निशन दी गई थी। जनवरी दो हज़ार बीस की बात है, एक बड़ा कदम लिया गया हमारे वातावरण मंत्रालय के द्वारा। इन्होंने क्या किया, इन्होंने बेसिकली दस और wetlands को इसमें ऐड कर दिया था in the list of Ramsar sites. और ये जब दस और wetlands को ऐड कर दिया था, आप यहाँ पे देख सकते हैं जो एक वेटलैंड थी ये ऐड करी गई थी महाराष्ट्र में, तीन wetlands को ऐड किया गया था पंजाब में और छह wetlands को ऐड किया गया था उत्तर प्रदेश में। तो इन चीजों को प्लीज ध्यान रखिएगा कि पिछले एक साल में दो हज़ार बीस में ये वाली दस wetlands को ऐड किया गया है। उसके बाद क्या हुआ, अक्टूबर दो हज़ार बीस में थोड़ी सी wetlands और ऐड कर दी गई थी। टू मोर इंडियन wetlands जिनका नाम है कबरताल वेटलैंड जो कि बिहार में है, जिसका एक और नाम भी है जिसको कंवर झील भी कहा जाता है, और उसके बाद आसान कंजर्वेशन रिजर्व जो कि उत्तराखंड के राज्य में लोकेटेड है, इनको ऐड किया गया था। आसान कंजर्वेशन रिजर्व को लेकर UPSC दो हज़ार बीस में ही सवाल पूछ चुकी है। नवंबर दो हज़ार बीस में फिर से दो और wetlands को ऐड किया गया दोस्तों, और ये वाली जो दो और wetlands थी ये बेसिकली आपकी बन गई लोनार लेक इन महाराष्ट्र और दूसरी आपकी थी सुर सरोवर लेक जो कि आगरा में लोकेटेड थी। सुर सरोवर के बारे में भी कई सारे लोगों को मालूम होगा बिकॉज ये एक ऐसा टाइम था आगरा का, बहुत साल पहले आज से सुर सरोवर को स्थापित किया गया था सो दैट आगरा शहर की जो पीन, पीने के पानी की जो कमी है उसको पूरा किया जाए। दिसंबर दो हज़ार बीस में एक और एडिशन करी गई थी जिसमें कि लद्दाख की एक बहुत ही बेहतरीन दिखने वाली झील जिसका नाम है सोकर, इसको ऐड किया गया था। कुल मिला के आपको चार चीजें यहाँ पे ध्यान रखनी है दोस्तों, please do not forget this, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला फैक्ट, जनवरी दो हज़ार बीस में आपको दस wetlands ऐड करवाई गई। दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्ट यहां पर यह है कि अक्टूबर दो हज़ार बीस में फिर से आपने दो और ऐड करवाई। तीसरा इंपॉर्टेंट फैक्ट यह है कि आपने नवंबर दो हज़ार बीस में दो और ऐड करवाई और दिसंबर दो हज़ार बीस में आपने एक और वेटलैंड को ऐड करवा लिया।
अब आपके सामने था, यहाँ पे 27 थी, 27 plus 10 plus 2 plus 2 plus 1 is equal to 42 wetlands आज की डेट में भारत में एग्जिस्ट करती हैं। आई होप ये चीजें आपको ध्यान रहेंगी। अब इस बेसिस पे आप देख सकते हैं भारत में जो रामसर साइट्स हैं, इस मैप को थोड़ा सा ध्यान से देखिए। I would like to show it to you. थोड़ा सा जूम इन करके हम इसको देख सकते हैं, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। यहां पर देख लीजिए कि ये आपकी सबसे पहले ये नॉर्थ इंडिया में सोकार लेक है, ठीक है, उसके बाद वुलर लेक है, ये इंपॉर्टेंट साइट्स हैं कुछ। फिर ये पोंग डैम है, अगेन UPSC सवाल पूछ चुकी है। चंद्रताल को लेके, सोमोरीरी को लेके सवाल पूछ चुकी है। देन आसान बराज को लेके पिछले साल सवाल आया था। यहाँ पे क्योलादियो नेशनल पार्क है, कीथम लेक है, कीथम लेक अभी अभी मैंने आपको बताया जो सुर सरोवर है उसी का दूसरा नाम है। Then we have the Kanwar lake जिसका दूसरा नाम कबरताल भी है। दीपर बोयल को लेके सवाल पूछ चुकी है UPSC. उसके बाद यहाँ पे लोकतक लेक को लेके सवाल पूछ चुकी है UPSC. देन चिलिका लेक है, भीतरकनिका है, सुंदरबंस है, तीनों के तीनों चीजों को लेके क्वेश्चन आ चुका है। East Kolkata wetlands again very very important, Bhoj wetland very very important. नीचे आ जाते हैं Sasthamkotta lake, Ashtamudi wetland, Sasthamkotta lake भी काफी इंपॉर्टेंट है and question has been asked. Vembanad Kol wetland, सारी की सारी चीजें आपको दोस्तों याद करनी पड़ेंगी, यहां पर आप लोग ढील नहीं छोड़ सकते हैं। Each and every wetland is very very important. अब थोड़ा सा डिटेल में बात कर लेते हैं उन सभी wetlands के बारे में जो कि पिछले एक साल से सुर्खियों में थी। सबसे पहले आपके सामने है सोकर वेटलैंड। सोकर वेटलैंड की खास बात क्या है, असल में ये दो अलग-अलग लेक्स से मिलकर के बनी है। जो इसमें पहली लेक है उसका नाम है फ्रेश वाटर, जिसका नाम है स्तर सपुक सो, ठीक है, और दूसरी वाली जो नाम है उसका नाम है हाइपर सलाइन लेक है, यानी कि यहाँ पे जो सॉल्ट की मात्रा है बहुत ज्यादा है, उसका नाम है सोकर। दोनों के मिलने से ये वाली पूरी की पूरी कॉम्प्लेक्स तैयार किया गया है और ये इसका नाम सोकर बेसिकली इसलिए दिया गया है बिकॉज इसके कोनों पर क्या होता है कि व्हाइट सॉल्ट इकट्ठा हो जाता है बिकॉज ऑफ इवेपोरेशन। तो क्योंकि वहां पे इवेपोरेशन होती रहती है तो नीचे सॉल्ट बच जाता है, जिसकी वजह से इसको यह नाम दिया गया है। आप यहाँ पे खबर भी देख सकते हैं, दिसंबर 25, 2020, Ladakh Tso Kar wetland complex added to list of Ramsar sites. Complex इसको इसीलिए कहा गया है बिकॉज इसमें एक से अधिक लेक्स इंक्लूडेड हैं। ये आप इसकी बहुत ही बेहतरीन इमेज भी देख सकते हैं, सोकर लेक की इमेज। क्या आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कोने पे ये थोड़ा-थोड़ा व्हाइट कलर की जो चीजें हैं ये बेसिकली सॉल्ट की वजह से ही यहाँ पर देखने को मिल रही हैं। अगली लेक जिसका नाम है सुर सरोवर। सुर सरोवर का दूसरा नाम आपको बता चुका हूं, प्लीज याद रखिएगा, सुर सरोवर का दूसरा नाम बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कीथम लेक, ठीक है। कीथम लेक जो है ओरिजिनली बेसिकली ये गर्मियों के टाइम पे आगरा शहर को पानी सप्लाई करने के लिए बनवाई गई थी, लेकिन धीरे-धीरे ये इतनी इंपॉर्टेंट झील बन गई कि यहाँ पर आके बहुत सारी आपको, अ, बायोडाइवर्सिटी देखने को मिल जाती है। और इस तरीके से बायोडाइवर्सिटी देखने को मिलती है कि केवल यहाँ पे रेजिडेंट और माइग्रेटरी बर्ड्स ही नहीं बल्कि कई सारी स्पीशीज ऑफ फिश भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। तो लाजमी था, जब इतनी बायोडाइवर्सिटी आना शुरू हो चुकी थी तो सरकार को इसका संरक्षण करना पड़ा।
और आज फाइनली इसको रामसर साइट में इंक्लूड करवा दिया गया है। लोनार लेक पिछले साल सुर्खियों में थी, please remember this very very important, और आई एम श्योर आप सभी को याद होगा सुर्खियों में क्यों थी। पिछले साल की बात है, लोनार लेक सुर्खियों में इसलिए थी बिकॉज ये पूरी की पूरी लेक जो है दोस्तों, इसका कलर एकदम से चेंज हो गया था। आप यहाँ पे देख सकते हैं जुलाई 22 2020 की ये खबर है द हिंदू की। Lonar lake in Maharashtra Buldhana district turned pink क्योंकि उसके अंदर सडनली ये वाले माइक्रोब्स आ चुके थे। तो यहाँ पर आप ये भी इस चीज को अप्रिशिएट कर सकते हैं कि माइक्रोब्स कितना बड़ा रोल प्ले कर सकते हैं किसी भी वाटर बॉडी के लिए, राइट। यहाँ पर अगर आप देखें लोनार लेक ये कहाँ पे लोकेटेड है, डेक्कन प्लेटू में लोकेटेड है। अगर डेक्कन प्लेटू में लोकेटेड है तो लाजमी है कि वहां पर जो पत्थर होंगे, जो यहाँ पे नीचे का बेसिकली आपकी सतह होगी वो बेसॉल्टिक होगी, ठीक है, मैक्सिमम केसेस में ऐसा ही होता है। तो लोनार लेक का आपको ध्यान क्या रखना है कि ये ऑलमोस्ट सर्कुलर इन शेप है और एक क्लोज्ड बेसिन है और बेसाल्ट बेडरॉक के ऊपर ये बनी थी थ्रू अ मीटियोराइट इंपैक्ट। तो बहुत पहले किसी मीटियोराइट इंपैक्ट के माध्यम से इस लेक को बनवाया गया था, ठीक है, बनवाया नहीं गया था, नेचर ने इसको बनाया था। The lake is high in salinity and alkalinity as the lack of an outflow leads to concentration of minerals, ठीक है, क्योंकि ये क्लोज्ड बेसिन है, ध्यान दीजिए क्लोज्ड बेसिन है, किसी और लेक के साथ किसी और रिवर के साथ कोई कनेक्शन नहीं है, तो क्या होता है, पानी इसी के अंदर से इवेपोरेट होता रहता है। क्योंकि इवेपोरेट होता रहता है तो यहाँ पर जो सैलिनिटी और एल्कलिनिटी है ये काफी ज्यादा बढ़ जाती है। इंपॉर्टेंट टू नोट, जो मैंने यहाँ पे आपको कॉन्सेप्ट्स बताए हैं आपको इसको रिलेट करना है किन कॉन्सेप्ट्स के साथ दोस्तों, you have to relate this with concepts of bio augmentation. अगर आपने एनवायरनमेंट में इसको पढ़ा होगा कि बायो ऑगमेंटेशन क्या होता है, बायो स्पार्जिंग क्या होता है, वहां पर हम पढ़ते हैं माइक्रोब्स क्या क्या चीजें कर सकते हैं, तो उसके साथ प्लीज इसको रिलेट कर लीजिए। Next is Kanwartal wetland, very easy. Kanwartal wetland का जो दूसरा नाम है दोस्तों कंवर झील है और ये बिहार के आपको स्टेट में देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं 12 नवंबर 2020 की ये खबर है, कुछ ज्यादा खास इसमें है नहीं। नेक्स्ट देख लेते हैं आसान कंजर्वेशन रिजर्व। वैसे तो पिछले साल ही सवाल आया है बट फिर भी हमें बात करनी जरूरी है। ये एक आसान रिवर का बेसिकली एक छोटा सा स्ट्रेच है जहां पर आपको आसान कंजर्वेशन रिजर्व देखने को मिल जाता है। It is a 444 hectare stretch of the Asan river और ये बेसिकली आगे जाके आसान रिवर जो है ये यमुना रिवर के साथ ही मिल जाती है in the Dehradun district of Uttarakhand. ठीक है, ये पैदा कैसे हुआ था आसान कंजर्वेशन का रिजर्व, आज से बहुत साल पहले की बात है। आसान बराज का डैमिंग किया गया था, यानी कि आसान बराज बेसिकली क्या हुआ था कि जो रिवर थी वहां पे लोकेटेड, इसके ऊपर एक डैम बनाया गया था इन 1967। जब वो डैम बनाया गया तो डैम बनाने, बनाए जाने की वजह से पानी इकट्ठा होना शुरू हो गया एक जगह पर। जब वो पानी एक जगह पे इकट्ठा होना शुरू हुआ तो वहां पे कई सारे पंछी आना शुरू हो गए थे और ये इस तरीके के हैबिटेट बन गई कि कई सारे पंछी वहां पे आना पसंद करना लगे, जिसकी वजह से आज की डेट में ये कंजर्वेशन रिजर्व पैदा हो पाया था। आप यहाँ पे खबर भी देख सकते हैं, Asan conservation reserve became India's became Uttarakhand first Ramsar site, right. ये आप देख सकते हैं कितनी बेहतरीन इमेज है ये आसान कंजर्वेशन रिजर्व की।
तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो पिछले साल सुर्खियों में थी, but before I end the video I would like to tell you regarding certain important facts about Ramsar convention. ये इंपॉर्टेंट है, जानने काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको पहले ही बता चुका हूं कि ये एक ओनली ग्लोबल ट्रीटी है, अकेला एक लौता वैश्विक समझौता है जो कि झीलों को लेके किया गया है। रामसर जो है एक शहर है ईरान का, जहां पे इसको साइन किया गया था 1971 में। उसके 11 साल के बाद ये फोर्स में आया था 1 फरवरी 1982 में, और इसके जो सिग्नेटरीज हैं आज की डेट में 170 देश हैं जो कि रामसर साइट को मानते हैं। इसके कुछ टर्म्स ऑफ कन्वेंशन समझ लीजिए, यानी कि इस कन्वेंशन की शर्तें क्या-क्या हैं। सबसे पहले तो ये है कि जितनी भी कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज हैं, यानी कि जितने भी पार्टीज जिसने भी इसको साइन किया है, उन्होंने यहाँ पर इस चीज़ को माना है कि कम से कम वो अपनी टेरिटरी, यानी कि अपने देश की टेरिटरी में से वो कम से कम एक वेटलैंड डेफिनेटली नामित करेंगे ही करेंगे। दूसरी चीज़ उन्होंने ये भी कहा है, अगर वो किसी झील को यहाँ पे नामित करते हैं तो वो उसका संरक्षण करेंगे on the concept of wise use, यानी कि उसका सही तरीके से इस्तेमाल करेंगे, उसका इस तरीके से इस्तेमाल करेंगे कि उस पर्टिकुलर साइट का जो इकोलॉजिकल कैरेक्टर है वो मेंटेन हो रहा है और उसका इस्तेमाल, उसका इस्तेमाल एक सतत तरीके से हो रहा है, सो that वहां के लोगों का भला हो और वहां के एनवायरनमेंट को भी कोई ठेस ना पहुंच सके। ये वाइज यूज वाली जो बात मैंने आपको इतनी डिटेल में बताई है, ये इस तरीके से ही सवाल आया था UPSC में कि वाइज यूज का कॉन्सेप्ट किस पर्टिकुलर कन्वेंशन के साथ संबंध रखता है। इतना ही नहीं, अगर हम देखें ये wetlands की जो कन्वेंशन है इतनी पॉपुलर हो चुकी है कि दुनिया भर में आज की डेट में 2414 रामसर साइट्स हैं जो कि रिकॉग्नाइज करवाई गई हैं। 1974 में दुनिया की पहली रामसर साइट को जो रिकॉग्नाइज करवाया गया था वो ऑस्ट्रेलिया में देखने को मिलती है, कोबोर्ग पेनिनसुला। ये हालांकि हमारे एग्जामिनेशन के लिए उतना रेलेवेंट नहीं है, ये आपकी जीके के लिए ऐसे ही आपको एक सेपरेट फैक्ट मैंने बता दिया है। और ये वाला नंबर ऑब्वियसली चेंज होता रहता है एज एंड when नई नई रामसर साइट्स आती रहती हैं। अगर कुछ और फैक्ट्स की बात करें, दुनिया भर में सबसे अधिकतर जो रामसर साइट्स हैं वो कहाँ देखने को मिलती हैं, तो वो आपको देखने को मिलती हैं यूनाइटेड किंगडम में। इवन दो यूनाइटेड किंगडम का एरिया बहुत छोटा है, बट वहां पे आपको रामसर साइट्स 175 देखने को मिल जाती हैं। ये वाला फैक्ट बहुत सारे एसएससी, बैंकिंग जैसे एग्जामिनेशन में आपको देखने को मिलता है। फरवरी 2 को अंतर्राष्ट्रीय wetlands डे मनाया जाता है। एंड एक और सवाल जिसको लेके सवाल आ चुका है UPSC में भी कि ये जो साइट्स हैं इनको बेसिकली मेंटेन किया जाता है एक रिकॉर्ड में। रिकॉर्ड का नाम है मॉन्ट्रू रिकॉर्ड, ठीक है। ये मॉन्ट्रू को जो प्रोनाउंस किया जाता है इसमें यू एक्स साइलेंट है, तो मॉन्ट्रू रिकॉर्ड में इसको जो है मेंटेन किया जाता है। क्यों मेंटेन किया जाता है? सो that इस चीज की ट्रैकिंग हो सके कि कोई मेजर इकोलॉजिकल चेंज तो नहीं आ रहा इन पर्टिकुलर वेटलैंड साइट्स में। और यहां पर When I am saying कि कोई मेजर चेंज तो नहीं आ रहा, तो बेसिकली इसका मतलब क्या है? Changes in ecological character they have occurred, they are occurring और they are likely to occur. ये तीनों की तीनों चीजें यहाँ पर ध्यान में रखी गई हैं, यानी कि कुछ ऐसे बदलाव वहां के इकोलॉजिकल कैरेक्टर में या तो हो चुके हैं या हो रहे हैं या हो सकते हैं। इन सभी चीजों को ट्रैक किया जाता है in the case of Montreux record. Please please remember this. इस चीज को लेके डायरेक्टली UPSC सवाल पूछ चुकी है कि ये तीनों चीजें इंक्लूड करी जाती हैं या फिर नहीं करी जाती हैं। Very very important lecture guys, इसीलिए इतना फोकस कर रहा हूं इसके ऊपर। केवलादेव नेशनल पार्क राजस्थान में और लोकतक लेक मणिपुर में, ये ऐसी दो wetlands हैं जो कि मॉन्ट्रो रिकॉर्ड में लोकेटेड हैं। अब देखिए, आपको ध्यान क्या रखना है कि कुल मिला के तो इंडिया में कितनी wetlands हैं, 42, जो कि रामसर की लिस्ट में ऐड करी गई हैं। लेकिन जो उसके अंदर मॉन्ट्रो रिकॉर्ड है उसके अंदर हमने कितनी ऐड करी हैं, केवल दो ही ऐड करी हुई हैं। ठीक है, यानी कि ये दो वो हैं जिनका हमें संरक्षण करना बहुत ही ज्यादा रेलेवेंट है। क्यों? क्योंकि यहां पर कुछ ना कुछ ऐसे बदलाव हैं जो कि या तो हो चुके हैं या हो रहे हैं या हो सकते हैं, जिसके चलते हमें इनका संरक्षण करना और भी अहम बन जाता है। I hope आपको डिफरेंस समझ आ गया होगा कि 42 और 2 में यहाँ पे क्या डिफरेंस है, कि रामसर साइट्स में और मॉन्ट्रो रिकॉर्ड में क्या फर्क है, जो कि आपको ध्यान रखना है। जो लेफ्ट साइड में आप देख सकते हैं ये बेसिकली आपकी केवलादेव नेशनल पार्क है, और जो राइट साइड में आप देख सकते हैं ये लोकतक नेशनल पार्क है। लोकतक लेक को लेके UPSC दो बार सवाल पूछ चुकी है, और लोकतक लेक को एक और भी चीज कहा जाता है, इसको कहा जाता है floating national parks. Floating national parks इसलिए कहा जाते हैं because आप देख सकते हैं ये छोटे-छोटे आइलैंड टाइप चीजें बनी हुई हैं एक बड़ी नदी के अंदर, और इसको लोकल लैंग्वेज में एक और भी चीज कहा जाता है फुमडीज, P H U M D I S। इस चीज को लेके भी सवाल आ चुका है। ठीक है, इसी के साथ इस वीडियो को यहाँ पे समाप्त करता हूं दोस्तों। संडे को आपको हिस्सा लेना है Unacademy Combat में। जब तक UPSC का प्रीलिम्स नहीं होता तब तक हर, हर संडे हम आपके लिए 11 बजे इस कॉम्बैट को पेश करते हैं। प्लीज इसमें हिस्सा लेना ना भूलें। और जो लोग पहली बार Unacademy की ऐप पे आ रहे हैं वो लोग मेरा कोड यूज कर सकते हैं। अगर आप लोग विजयी होते हैं तो आपको Unacademy की स्कॉलरशिप भी मुफ्त में मिल सकती है। साथ ही में हमारी टेस्ट सीरीज के नए लिंक्स अपडेट कर दिए गए हैं। फर्स्ट मई को टेस्ट सीरीज शुरू करी गई थी। इसमें तीन तरह की टेस्ट सीरीज है आपके लिए, राइज 5.0, Unacademy pathfinder for GS है, और current affairs के लिए वर्ल्ड अफेयर्स UPSC CSE है। अगर आप लोग रोजाना अपने आप को टेस्ट करना चाहते हैं तो इन टेस्ट सीरीज में हिस्सा ले सकते हैं। अगेन ध्यान रखना है, मेरा कोड यूज करना है ANIUPSC, through which you can unlock this particular test. With that I take your leave. Thank you for listening. Stay tuned and stay safe.